हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे channel education at home by Barkha में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है डेज एंड मंथ्स नेम, दिनों के और महीनों के नाम। हम अपने दिनों और महीनों के नामों को जानेंगे। देखिए डेज नेम, दिनों के नाम, ये इंग्लिश में है, ये इनका प्रोनाउंसिएशन है, ये हिंदी में है। देखिए M O N D A Y Monday, इसको बोलते हैं मंडे। मंडे होता है सोमवार। देखिए T U E S D A Y, इसको बोलते हैं, इसका प्रोनाउंसिएशन है ट्यूसडे, मंगलवार। W E D N E S D Y Wednesday. अब इसमें डी है, ये साइलेंट होता है, हम वेडनेसडे ने नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे ओनली वेनसडे। देखिए बुधवार, T H U R S D A Y Thursday. Thursday होता है वीरवार, इसको गुरुवार भी बोलते हैं और बृहस्पतिवार भी बोलते हैं। जो आपको याद हो वो याद कीजिएगा। देखिए Friday, F R I D A Y Friday, Friday होता है शुक्रवार। S A T U R D A Y Saturday, Saturday होता है शनिवार। S U N D A Y Sunday, Sunday होता है रविवार। अब हमारे ये कंप्लीट हो चुके हैं। अब आगे देखिए मंथ्स नेम स्टार्ट हो गए हैं, महीनों के नाम। इंग्लिश ये इनका प्रोनाउंसिएशन है और ये हिंदी में है। देखिए नंबर एक पे देखिए January, J A N U A R Y, इसको बोलेंगे जनवरी, हिंदी में बोलते हैं इसको जनवरी। F E B R U A R Y February, Hindi में बोलते हैं फरवरी। M A R C H March, Hindi में भी और इंग्लिश में भी इसका प्रोनाउंसिएशन सेम होता है March. A P R I L April बोलते हैं इसको, हिंदी में होता है अप्रैल। एम ए वाई मई बोलेंगे इसको, हिंदी में होता है मई। J U N E June, June. देखिए हिंदी और इंग्लिश में दोनों ही सेम बोले जाते हैं, June. J U L Y July, July. A U G U S T August, इसको टी का साउंड आता है यहाँ पे अगस्त, ये हिंदी में बोलते हैं, हम इसको ऐसे लिखेंगे ए यू अगस्त, ए गैस है तय, ये तय तरबूज बनता है यहाँ पे अगस्त। S E P T E M B E R, ये होता है सेप्टेम्बर, सेप्टेम्बर होता है सितंबर। O C T O B E R, इसको बोलेंगे हम अक्टूबर, अक्टूबर हिंदी में बोलते हैं इसको, लिखेंगे कैसे अक्टूबर। आगे देखिए N O V E M B E R, ये होता है नवंबर, नवंबर होता है नवंबर। आगे देखिए D E C E M B E R December, December होता है दिसंबर। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहे होंगे।
Hindi, ये हिंदू मंथ्स हैं, जो कि हमारे हिंदू संस्कृति में आते हैं। जैसे कि चैत, बैसाख, ये हमारे हिंदी में आते हैं, बट हम इनको जनवरी, फरवरी में करते हैं। आगे देखिए इनको देखते हैं कि चैत का जो महीना होता है वो कहाँ से कहाँ तक स्टार्ट होता है। देखिए A P R I L April से मई के बीच में आता है। ये पूरा होते ये सारे वन मंथ के हैं, बट ये हाफ अप्रैल आता है और हाफ मई का होता है। तो ये अप्रैल और मई के जो एक पूरा महीना चलता है वो होता है चैत। मई और जून का जो पूरा महीना चलता है वो होता है बैसाख। जून और जुलाई जेठ, जुलाई एंड अगस्त आषाढ़, अगस्त and September Shravan, S E P T E M B September and October के जो पूरा महीना बीच का आता है, यानी कि आधा सितंबर आधा अक्टूबर के जो बीच का एक मंथ हो गया है वो होता है भाद्रपद। अक्टूबर नवंबर के बीच का आता है अश्विन मास। इनको मास भी बोलते हैं, महीनों को हम हिंदी में मास बोलते हैं। ये देखिए नवंबर एंड दिसंबर के में आता है कार्तिक मास। दिसंबर एंड जनवरी के बीच में आता है अग्रहण या इसको मांगसीस भी बोलते हैं। जनवरी फरवरी का होता है पो, फरवरी और मार्च का आता है माघ, मार्च एंड अप्रैल का महीना आता है फाल्गुन। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.